Hey guys, welcome back to my channel, कैसे हो आप सब लोग, I hope और मेरी ईश्वर से यही दुआए कि आप सब लोग जहां भी रहो, खुश रहो, मस्त रहो, स्वस्त रहो, और आज की वीडियो का टाइटल है, आपका कोई भी काम, चाहे वो वर्क हो, चाहे करियर हो, चाहे वो रिलिशन्शिप हो, मनी ह पानेंस हो, कोई भी काम बनते बनते अखिर एंड में क्यों रुख जाता है, ऐसा होता ना हमारे साथ कि हमें लगता है कि हमारा काम होने वाला है, बस होने वाला है, बट एंड में रुख जाता है, तो ऐसा क्यों होता है, ठीके, आज से कहां अरजन आ रही है, कौन से ऐसे या ऐसी कौन सी चीज हैं जो आपको परिशान कर रहे हैं, जो आपका काम नहीं होने देरी, आज आम यहाँ पर यह दिखेंगे, यहाँ पर दो कार्ड हैं, फर्स्ट है ब्लू और सेकंड है यह बर्गिंडी कलर, इन दोनों कार्ड में से जो कार्ड आपको सबसे ज़ादा और फर कार्ड चूज कर सकते हो, और स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग, नमबर वन, जिन्होंने भी ब्लू कार्ड चूज किया है, तो अगर मैं बात करूँ कि आपका काम बंते-बंते क्यों बेगर जाता है, तो देखें डियर, सबसे पहली बात, मुझे यहाँ पैसा लग रहा है कि आप पिछले कुछ टाइम से, पिछले कुछ महीनों से, या पिछले एक-दू सालों से, आप लोगों की लाइफ में बहुत जादा डिस्टरबेंस हैं, बहुत जादा डिस्टरबेंस हैं, और इस डिस्टरबेंस वाले पीरेट में भी अगर आपने कोई काम क या फिर आपकी लाइफ में पिशले एक दो सालों से बहुत जादा लड़ाई जगड़े यहाँ पर मुझे पीस नहीं दिख रही बहुत जादा स्ट्रेस दिख रहा है शायद काम को लेकि स्ट्रेस है आपको या पिजब भी काम करने आपके आसपास के लोगों का वो सपोर्ट नहीं है। और सपोर्ट तो दूरकी बात और फाइटिंग भी हो सकती है। ये चीज़ हो सकती है।ihatके एक लोगों के ईपर जा कुछ लोगों के ईपर किसी ताइब का होता है। si टैpf की उपर हो सकता है। तो आप वो शुम के लिए बहुत सारे तरीके सेज यह है उपके सब्लिमिनल है साउंड बात है जो भी आप वो यूज कर सकते हो ठीके नेगटेव एनर्जी क्लियर करने के लिए और दूसरी बात यहाँ पर यह जो यह जो बी नजर लगना या जो भी यह किसी टाप की एनरी और जी है नेगटे आप जो चीज पाना चाहा रहे हो उसमें आप वो आप डिजर्व नहीं करते हो ठीक है लोगों को यहां पर यह भी लगता है और जिसके वज़े से वो कहीं ना कहीं जैलिस और एंवी वाली फिलिंग आ जाती है मुझे यहां पर यह भी लग रहा है, कि शायद आप जो भी पाना चाहते हो ना, आपके लाए पलललॉए होना बहुत कम चाहि ने के तो आपको यहां पर यह करना है, कि आपकी और आपकी गोल की बीच में कोई लोग नहीं आने चाहिए इस्पेशली वो लोग जिनका कोई मतलब नहीं न उन्सको बिल्कुल दूर रखो आप लोग आप लोग काफी अमभिशिस लोग हो ठीके आप ऐसे लोग नहीं हो जो बिल्कुल बैठे रहते हो आपके दिमाग में हमेशा कुछ ना कुछ चल रहा होता है ठीके आपको लगता ह हो ठीके आपके अंदर वो capabilities है वो skills है बट आपको ना शायद जिस designation पर आप हो उसे lower है मतलब अब यह जो लोग काम कर रहें उनसे related हो सकती है अब जो लोग भी even जो लोग students है college में जाते हैं उनके लिए भी तेखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग काफी creative हो बट पत पर आती है कि आप जो भी कोई आपके दिमाग में ना thought आता है कि मुझे यह काम करना है ठीक है तो आप उसके लिए इतने जादा excited हो जाते हो कुछ लोग एक्स्ट्रा लोगों को involved कर देते हो एक तो सबसे पहले बात किया आपका दिल बहुत बढ़ा है आप कहीं ना कहीं ब पर तो आप क्या करते हो भाइन बहुत सारे लोगों को involved कर लेते हो तो चब बहुत सारे लोगों को involved कर लेते हो और फिर वहां पर लोग मैनुपलेट करने लग जाते हैं फिर चीजेश जो है रूकर होती है नहीं होती है और उस excitement में उस काम में जितना dedication चाहिए जितना काम वो कहीं न कहीं slow हो जाता है ठीक है वो excitement जो है न आपकी उस excitement में वो काम जो है वो बन नहीं पाता यहाँ पर यह भी लग रहा है कि आप लोग शायद पिछले पिछले टाइम से बहुत अच्छे sleep नहीं करी आपनों कि زच पाइस से दुख इस बहुत से धायद है आपकी वर्क को लेके गए सकता है या पैसो को लीएक किक कोई भी आपका काम है ठीक है या आपको पैसो के लेकर कुछ लोगों के लिए जेशा है कुछ लोगों के लिए जॉब हो सकता है आपडोप elabor यहां पर यहां पर लग रहिं कि अब ही रोशु उसकरर है जहां पर आपको हम ऐसे पे केुझ्टा रहां कि वर बिल्कुल पनियुक्त परके करेश में पूम कुछ था रहा अपको फॉर्परियो जाए ग्लागी कोई अच्छी चीज मीली होगी और अब वह काम बन जाएगा और एकदम से यह एक लगा झाले हम एक तोड़े ताइम पहले कोई-प्पप्पेक्टिशन जगी आपकी काम को लेके, कोई प्रमोशन की बात, कोई डिजायर जॉब की बात, या फिर ना कहीं बाहर जाने की बात yes ये भी हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग ना कहीं और ट्रावल करना चाहते हो ठीके कहीं और जाना चाहते हो ये भी चीज हो सकती है या आप में से जो लोग students है college going है या अभी आभी जिनकी जॉब लगी है जॉब लगिये होए 4-5 साल होए आप लोग कहीं बाहर सेटल होना चाते हो कई अच्छी जॉब पाना चाते हो बड़ी जॉब पाना चाते हो कुछ लोग पढ़ाई करना चाते सर्टिफिकेशन चाते वो जो चीज ना अभी अभी कुछ चीजे अपॉंच्टिनिटी बनी और वो चीज सक्सेस्फुल सेठी होई अभी अभी की बात करें हो यह आके पिछले एक मैंने की एनरजी भी में और सकती तो मुझे ऐसा लग estos you एसा राहा है जहां पर आपको कोई result नहीं मिलाard desired नहीं मिला और अभी recently भी वह कहा दों मतलब फ्रूफ मिल गया कि अब नहीं अभी तो शायद आपकी, आपना कहीं ensure hopes छो कहती न आपकी आपकी, आप कहीं न कहीं बहुत ज़द्व स्ट्रेस में, ओके, ओके, चलो अब बात करते हैं कि आपका काम आखिर बनता क्यों नहीं है, आपका काम आखिर हो क्यों नहीं रहा है तो सबसे पहली बात देखे रियर, देखे, जो भी चीज आप कर रहे हो, ठीके, आप सबसे पहली बात एक बात समझ लो, आप अपनी लाइफ के एक transformation phase से जा रहे हो, आपकी चाहे कोई भी age हो, चाहे आप college going हो, student हो, ठीके, आपकी 20 to 30 हो, 30 to 40 हो, कोई भी age हो, बट आपका कुछ time पकने में कहते हैं, कुछ time जो पकने में लगता है, ठीके, और उसके बाद butterfly जो होती ही, उसमें colors आते हैं, और उड़ना सीखते हैं, बट उससे पहले अगर उस caterpillar को कुछ करा जाए, तो तोड दिया जाए, तो उसके बाद वो butterfly नहीं बन पाती, तो मुझे ऐसा लग मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोगों को, आप लोगों के अंदर बहुत जादा hope, excitement, passion है, सब कुछ है, but what happens, जो काम जिसमें slowly concentration की जरूरत होती है, बिल्कुल दिमाग लगाने की जरूरत होती है, बिल्कुल जहां पर आपको कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ honestly dedicated work चाहिए, जहां पर भले धीरे धीरे भी काम करना पड़े, वहां पर आप लोग शायद वो चीज में आपका कही ना कही थोड़ा सा काम हो रहा है, अगर मैं आप लोगों के लिए एक बात बोलू ना कि आपके लिए आपका काम आखिर कार बनते बनते क्यों रुख जाता है, तो देख वो लेवल और आपका लेवल में थोड़ा सा डिफरेंस और है, अपि आपको महनत थोड़ी सी और करनी पड़ेगी, थोड़ा सा और लगना पड़ेगा, मतलब लगे रहो मुझना भाई वाली जो लाइन है ना मुझे वो लाइन याद आ रही है, ठीके, यहां पर यह हो सकत अपने वाली जो चीज होते हैं, अगर वो चीज अगर आप में आ गई ना तो आपका कोई काम नहीं रोकेगा, ठीके, मुझे यहां पर यह लग रहा है कि आपका जो साटर्न है, ठीके, विकास आपने यह ब्लू कलर अट्राट किया है, आपके अंदर इतनी जादा, इवन आपके औरा में और आपके चक्रास में, रेड कलर बहुत जादा डॉमिनेंट होगा, ठीके, क्योंकि यहां पर मुझे यह दिख रहा है, और तो आप लोग ना किसी भी चीज में आपकी लाइफ में होती ही, कोई भी चीज होती है आपकी, तो आप बहुत जल्दी उस पे, बहुत जल्दी उसको जवाब देते हो, मतलब बहुत जल्दी, बहुत जल्दी, कैसे बहुत जवाब देते हो, या बहुत जल्दी, आपके लाइफ में रिस्पॉंट करने के लिए आप टाइम लिया करो, किसी भी चीज को करने के लिए टाइम लिया करो, आप अपने सैटर के वाली एक लाइन याद आ रही है कि आप कोई भी अपने लाइफ में काम करना चाहते हो न तो उसके लिए आप यह मत देखो कि उसका पे कितना है या उसमें कितना उसका पे कितना है उसकी designation कैसी वो सब नहीं वो क्या capabilities क्या skills मांग रहे हैं वो skills आपके अंदे पूरी 100% है द मैं यहाँ पर यह कहा रही हो कि अगर आप कोई अपना काम बनाना चाहते हो न तो बहुत ही शांती से बहुत ही धीरे से आप उन चीजों पर लगो ठीके और किसी भी चीज में जल्दबाजी मत करना ठीके फर्स चीज और जितना आप अपने साटर्न को स्ट्रॉंग करोगे अब देए साटर्न को स्ट्रॉंग करने की चीज होती है जितना आप गरीब लोगों की हट करोगे गरीब जो बूरे लोग खोते न उनकी आप जितनी हट करोगे आपके लिए उतना अच्छा होगा जितनी आप शुगर डोनेट करोगे तब भी आपका जो मारस है न वो कंट जो कितने जन्मों से एक ही काम कर रही होती तो वो perfect हो चुकी होती उन कामों में ठीक है बट जो आप हो वो already दूसरे प्लानेट से आये हो ठीक है already मतलब मुझे यहसा लग रहा है या आप बहुत नए नए आये हो मतलब आपकी जो soul है वो kind of बहुत ही old soul नहीं है ठीक है नहीं नहीं soul है बच्ची बच्चो वाली soul है cute cute soul है प्यारी प्यारी soul है तो है ना आपको actually जो चीज आप चाहर हो ना आपकी life में उसमें आप ही समझ लो कि उसमें time लगेगा उस चीज में टाइम लगेगा, उस चीज में डेडिकेशन लगेगी, जब टिक्की करोगी तो हो जाएगा, ठीके, ओके, और बात करते हैं, कि आपकी कहा अरचना रही है, तो देखे, मैंने कहा था ना, कि आप, आपके लाइफ में कोई भी चीज, अगर आपको लगता है, कि अच्छा यह अपॉर्चनिटी मिल रही है, मालो कि पेपर में कोई एड छपा, कोई जॉब विकेंसी का, या जो आप चीज चाहरे हो, उसके लिए कोई अपॉर्चनिटी आपको दिखी, ठीके, तो आपको क्या लगता है, कि अच्छा यार, मतलब आप उसी टाइम अपने जो गोल होते हैं, गोल के जो एंड रिजल्ट होते हैं, उसे इतना जाधा अठाच हो जाते हो, कि तेखिए, यह जो प्रॉब्लम्स होते हैं, यह बिल्कुल बेसिक वाली, बेसिक यूमन प्रॉब्लम्स हैं, यह एक उमर के साथ आते हैं, हो सकता है कि आप लोग काफी सब चीजे मुझे यहां पर दिख रही है आप लोगों के साथ बट यहां पर यह भी दिख रहा है कि सीडियर जिन चीजों पर देखिए मैं अगर बताती हूं क्या होता है कि यहां जो आपकी कार्ड्स आरे ना सारे कार्ड्स एक ही चीज कह रहे है क्यों जब कोई और जब सब्सक्रादब करते हैं आपको काम कैसे नहीं बना आपका चीजे कियसे नहीं हुई बट होता है कि internally आपको पता होगा कि आपके साथ क्या होता है जब भी आपको लगता यहां से ही opportunity आ रही है तब आपकी सारी जो एनरजी है नो बस वो एक अलग excitement वाले level पे चली जाती है और कहीं न कहीं आप grounded नहीं रह पाते हो कहीं न कहीं आप न चीजों को उस ground level से जो देखना होता है न जो चीजों की hardships जो भी आप अपने life में चाह रहे हो उसमें जो hardship देखनी होती है जो भी hardship जो struggles होते है वो ग्राउंड लेवल पे ही दिखते हैं तो वो चीज नहीं दिखती क्योंकि आप next level पे चले जाती हो ठीके और दूसरी चीज यहां पर यह कि आप ब्रीथ करा करो dear आराम से टेक लॉंग लॉंग डीप ब्रीथ ठीके और दूसरी चीज यह यह जो ग्रॉप है यह ग्रॉप आप लोगों से लोगों इतना प्यार करने की चाहरी न क्योंकि मुझे पता है कि आप लोगों का दिल इतना जादा टूटा हुए ना लास्ट के ए जो एनरजी होती है वो कहीं ना कहीं बहुत अच्छी नहीं है ठीके तो आपको सबसे पहले हीलिंग की जरूदे सबसे पहले ना आप अपने आपको हील करो एक दम शांती में आओ इसम में डिवाइन के ट्रस्ट रखो ठीके लेट होगा पर होगा जरूर और जितना पहले आप अपने आपको हील करो ट्रस्ट करो शांती से कोई भी चीज अगर मैं आपको बोलूँ कि आपकी लाइफ में कोई अपोचिनिटी आए ठीके और आप चाहे वो पूरी हो तो उसके लिए सबसे पहले बात आप भागो मत किसी भी चीज में आगे सोचो मत कि यार इससे य आपको कहीं बाहर जाने के अपोचिनिटी आ रही है बाहर सेटल होने के अपोचिनिटी आ रही है बाहर पढ़ने के अपोचिनिटी आ रही है कुछ अगर ऐसी आ रही है तो आप उससे पहले न कोई भी सपने मत सोचो कि अच्छा में बाहर जाओंगा ऐसा होगा वैसा होग एक युमन चो होते हैं, वो कुछ भी मत सोचो, जो अपॉचुनिटी आरे हैं, आप उसके डीटेल्स बे जाओ, वो क्या रिक्वार्मेंट हो रही है, वहाँ पे जाओ, और उसके बाद स्टेप बाद स्टेप काम करो, ठीक है, आई नो हो सकता है, आप मैंसे बहुत सारे लोग बुरा मान जाए कि, यार, मैं तो करता हूँ, यार, आप कैसे बोल रहे हैं, बट देखिए, जो रीडिंग्स में आ रहा है, हमें सिर्फ वही बात किया रहे हैं, ठीक है, और आप अपने मार्स और साटन, ये दो प्लानेट पता है कैसे, ये दो प्लानेट ऐसे हैं, मतलब शनी जो हैं, वो कहीं न कहीं, बहुत ही ओल्ड, मिच्यूर, और बहुत ही शामती वाल आदमी, ठीक है, आदमी नहीं, सॉरी प्लानेट, और जो मार्स हैं वो चबी, चबी तो नहीं, बबली, और रिग्दम बिल्कुल एनरजेटिक, फटा-फट अक्शन करना चाहता है, तो आपके अगर जैसे ही मार्स और सैटर्न, ये जब दोनों बैलेंस आर्ट हो जाएंगे न, आपके लाइफ में अक्शली में पीस आने लगेगी, क्योंकि अगर मैं बुलो न, आपके लाइफ में क्या चीज सबसे ज़्यादा खराब हो रही है, तो डियर देखिए, हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग, फायरी साइन के हो, बहुत सारे लोगों का जो मार्स है न, वो कहीं न, कहीं आपको बिलकुल बहुत ज़ादा ही पैशनेट बना रहा है, बहुत ज़ादा ही एक्साइट मिला रहा है, आपको कुछ चीज को कंट्रोल करने की ज़रूत है, जिन चीज़ों में एक्शन नहीं चाहिए, तो यह चीज होती है, आपको अपने मार्स को कंट्रोल करना है, और देखिए आप, आपकी जो यह रीडिंग है, मैं यहाँ पर कुछ भी नहीं हूं बोलने के लिए, क्योंकि हम सब यूमन फॉर्म्स में अपनी प्रॉब्लम से लड़ रहे होते, अपनी चैलेंज़ से लड़ रहे होते हैं, अपनी शैडो साइट से को सही कर रहे होते हैं, बहुत सारी चीज़े, तो यहाँ पर मैं यह बिल्खुल भी नहीं कहना चाहती हूं, कि आपके अंदर यह क्वालिटी खराब है, और यह से न मैं कुछ भी नहीं होते हूं, पर जो यहाँ पर कार्ज आ रहे हैं, मैं सिर्फ वो कह रहे हूं, ओके चलो और आगे बात करते हैं, तो देखे डियर, अगर मैं बात करूँ नहीं कि आपकी opportunity, जो आप opportunity ढूंड रहे हो, वो क्या successful होगी, क्या वो आगे होगी, तो yes, definitely, यह जो आपका काम है ना, इस काम में सबसे पहली बात, आपको बहुत ज़ादा अकेले पन की ज़रुरत है, जितना आप अकेले रहोगे ना, उतना आपके लिए अच्छा है, second चीज यह है, जितना आप अगर, जो आप काम चाहिए, वो काम अगर आपके, जहां आप रहते हो, उस place से थोड़ा दूर है, ठीके, आपको कहीं दूर ट्रावल करना पड़े, तो उसके लिए बहुत अच्छा होगा, आपके काम में अगर कहीं दूर जाना है, दूर सेटल होना लिखा है, दूर मतलब अब्रावड या बहुत फार सिटी, ठीके, तो भी आपका काम जोड़ना वो बन जाएगा, ठीके, और दूसरी चीज यहाँ पर यह, कि देखे दियर मुझे ऐसा लग रहा है कि, शायद आपकी लाइफ में कोई लीडी आपको मिस्गाइट कर रही है, ठीके, दे इस सम वन, ठीके, लीडी हो सकती है, बट दे इस सम फीमेल एनरजी, जो आपको कही न कहीं मिस्गाइट कर रही है, उन्हें कही ना कही उन लेडी की भी गलती नहीं है बट एक्चली कहा ना उन लेडी की जो perceptions है opinions है उनकी उनसे आप बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रहे हो और बहुत ज़्यादा उनको follow कर रहे हो तो ये चीज करना आप प्लीज अपने perceptions अपनी individuality इनको maintain करके रखो ठीके मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको कोई ना कोई जरूर गलत रस्ता दिखा रहा है ठीके कोई गलत चीजे बता रहा है और जिसकी वज़े से और वो खुद भी गलत रस्ते में और वो आपको भी गलत रस्ते में मिले जा रहा है ठीके अभी lady आपकी friend भी हो सकती है आपकी को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है आप डिवाइन को फॉलो कर सकते हो बट जो यूमन फॉर्म में यहां नहीं कहूंगी पिकॉस आप लोग जल्दी प्रभावित नहीं होना आपको किसी भी चीज़ से आपको अपने इंडिविज्वालिटी मेंटें कर कर अपनी है जादा स सबसे पहले बात आप अकेलर हैना सिखोगे आप दूर जाओगे जो भी आपका काम है उस जगे से दूर जाओगे उसके लिए आपको चाहे थोड़े सी महनत करनी पड़े और थर चीज यह आपको किसी को भी फॉलो नहीं करना है आप अपना मन अपनी इंट्यूशन अपनी चीजों को खुद बनाओ खुद देखो ठीके जो आपको बोलता है आप सोचो सोचो जरूर बट ब्लाइंडली किसी को फॉलो नहीं करना ओके गाइस सो गाइस यह थी ग्रूप नंबर वन की डिटिंग ब्लू कोलर आई होब आपको पसंद आए और अगर पसंद आए तो प अगर बंते रुक जता है क्या अरचनाती है तो दीखेड है बात बहुत सिंपल सी है यह जो गुरूप है यह गुरूप अकशली एक वैसी इसी सोल्स का है जो अपनी लाइफ में अलेडी बहुत जादा टौर्चर देख चुकी है ठीके उल्रेडी बहुत जादा टौर्चर हैं बहुत जादा इनकी सबसे पहले तो जो एक कहते ना ब्रहम कहते हैं एक इल्यूजन कहते हैं सबसे पहले क्या हुता है जब हम इनिशली इनीजंश तो जो पिछला एक साल जो रहा है ना आपका वो ऐसा रहा है कि आप लोगों ने जो भी आपके रिलेशन्शिप में थे ठीके उनके साथ आपका जो बॉन्ड था वो पूरा 180 डिग्री चेंज हो गया पूरा 180 डिग्री ठीके मैं इस चीज को लिए के बहुत जादा श्यूर मैं आपको एक बात बोलू आप लोग वो एंजल हो ठीके आप ऐसी एंजल हो चो काफी हलकी हो ठीके जिसके उपर बहुत जादा बैगेज नहीं है पास्ट का बैगेज कहते ना पास्ट के जन्मों का बैगेज होता है कार में बैगेज होता है नो यू आप वो नहीं हो आप बिलकुल एक light soul हो और आपकी life में requirements भी जो है न वो बहुत जादा नहीं है आप actually मैं अगर मैं आपको बूलो आपके लिए क्या चीजे आपको पसंद आती होगी एक nature में walk ठीक है एक हलकी फुलकी लोगों से बात करना मस्ती करना हसी मजा करना फ्लावर्स और यह जो चीजे होती ना नीचर प्रकति यह सब चीजे और इवन गूमना थीक है मुझे गूमना आ रहा है तो यह जो लोग है यह लोग ऐसे लोग है इनकी बहुत जादा high-five demands नहीं है और बहुत जादा बड़े-बड़े सपने नहीं है यह बहुत ही वैसे मैं आपको कह सकती हूं कि यह बहुत ही divine के साथ connected लोगों आप लोग actually आपका divine के साथ इतना strong connection है और अगर मैं बोलूँ कि आपके जो पिछला जो एक-डिर साल में जो आपने टॉर्चर देखा, ठीक है, बहुत ज़ादा टॉर्चर देखा, आप लोगों ने पिछली एक डिर साल में, इवन आप बहुत चुप रहे हो, ठीक है, आपने बहुत ज़ादा वर्बली, मुझे ऐसा लग रहे है कि आपकी, आपकी लाइफ में पता है कैसे चीजे चेंज आपको लगा कि जब भी आप कुछ बोलते हो, जब भी कुछ करते थे, तो लड़ाई जवड़े होते थे, ठीक है, जब भी इस सब चीजे होते थे, पर लास्ट के वन टू यर्ज में न, एकदम आपके अंदर चो कहते हैं, आपने बिको एपनी स्ट्रेंथ बना ली, आप चुप रहे, खामोश रहे, मैं यहां पर यह भी देख रहे हो कि जो आपके रिलेशन्शिक में जो भी लोग यह उने, बहुत ज़्यादा उनके वज़े से आप बहुत ज़्यादा टॉर्चर हुए, बहुत ज़्यादा परेशान हुए, आपको रात को बहुत अच्छी नी लास्ट के एक-दो सालों में कह सकती हूँ, लास्ट वाले जो एनरजी सी, उसमें इन्होंने समझ में आया कि इनका डिवाइन के साथ जो कनेक्शन है, वो ही आउट्मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो ही सबसे परमानेंट है, उसको कोई चेंज नी कर सकता, और जो यह बाकी चीजे देखी, सही, चुप रहे, मुझे यह भी लग रहा है कि आप लोग अपने गर में रहते हुए भी अकेले हो, आप एक अलग परसन हूँ, ठीके, अलग परसन हो, आपको जो होप्स और एक्सपेक्टेशन्स जो होती न, वो अब टूट चुकी है आपकी लोगों से, इसपेशली जो आपके नश्दी, लोगे उसे टूट चुकी है, अब आपको कोई फरत नहीं पड़ता है कि सामने वाला बंदा क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है और अगर मैं बोलूं कि आपका कोंसा काम रूखते रूखते बन जाता है तो deer, आपका कामर रूखते बन होते हैं इवन जो चक्रास बैलेंसिंग ठीके रेकी और और जो भी spiritual teachers experience यह जो सारे जो काम होते हैं यह काम आपकी बंते-बंते रुप जाते हैं क्योंकि आपकी energy जो होती हैं कहीं ना कहीं आप अपने आपको फिर भी बहुत control करते हो बट फिर भी आपकी energy जो है ना यह इन चीजों में बहुत जादा लगी है ठीके मैं अगर कहा सकती हूं कि इस ग्रुप को अगर सबसे जादा हर्ट अगर किसी ने किया है तो इनके खुद के ही लोगों ने इनका दिल तोड़े और यह लोग ना फिर भी उन चीजों से उठके खड़े हो गए ठीके वह नोने अपनी इस ट्रेंथ और पते हैं आप लोग क्यों उठके खड़े हो गए क्यों आपके अंदर इतनी स्ट्रेंथ है आपने अपनी परिवार में इतना टूट तव टूटे हुए चीजी देखी पर फिर भी आप क्यों कभी-कभी आपके डिस्टर्ब हो जाते हैं जब आप बहुत जादा परिशान होते हो बहुत जादा हो जाता है ना लाइफ में मैस होता है तब पर हो जाता है इंटुशन आपका खड़ाब बट नो फिर भी आपका जो अगर मैं बोलू ना किया कौन सा काम बंते-बंते बात करूं ठीक है तो मुझे ना आप मेंसे मैक्जिमम लोग ये बोलोगे कि मेरे गर में सब है ठीक है पती या प्लवर जो भी है है या मम्मी पापा जो भी है बट अब मेरा मेरा अब एक कनेक्शन मेरे भगवान जी के साथ है जिनके साथ वो वो कनेक्शन ही मेरे लिए आप दिल से काफी अच्छे हो तो आप अपना डियूटी अपने धर्म कर्म सब निभाओगे पर एक चीज़ आपको पता पड़ गई है कि आपका जो जो भी भगवान के जी के साथ कनेक्शन है ना वो एक ऐसा कनेक्शन है कि वो आपको हर जगे संभाल रहा है हर जगे संभ अपने इतना सब देख लिया है कि अब आपका कुछ बहुत ज़्यादा कनेक्शन नहीं है बहुत ज़्यादा जुड़ाव नहीं है लोगों से बहुत ज़्यादा होप एक्सपेक्टेशन नहीं है ठीके आप अगर कुछ चीज मांगते भी होगे तो वो सिर्फ अपने से प्डेट में नहीं हो जहां पे आप एक सम ली को लेकी डेडिकेट करते। हम हां आपभरी फीजिकल ली तौर पे आप सब डिया कर दिख रहा होगा, बट इंटर्ली आप मझे सची सची बताना कि आप कियास क्या फील करते हो आपको पता है, आपको लगता है लाट आप स परिवार से जो मिलती है वो कभी मिलती है और बहुत बुरी तरह टूरती है फिर थोड़ी से मिलती है फिर बुरी तरह टूरती है आपके साथ ऐसा होता होगा तो अब इस साइकल से साइकल से आप बाहर निकलना चाते है तो अभी जो आपकी प्रेजंट एनरजी है वो यह भी पता है कि आप फिजिकल एक फिजिकल यूमन बींग के लाव भी बहुत कुछ हो आप एक स्पिरिट हो ठीक है आपको यह चीज पता पढ़ लिए आपको पता पढ़ लिए कि नो आपका फेद जो है वह बहुत जादा बढ़ गया है भगवान में बिलीफ बढ़ गया ह और अब आप इस फैमिली को ऐसे सिर्फ रिस्पॉंसबिलिटी मानते हो जो आपको पता है कि बस अब यह थोड़े टाइम मेरे को जितने टाइम के लिए निभानी है तब तक निभाऊंगी उसके बाद मैं भगवान जी इसको मिलूँगी यह जो चीज होती है ना मुझे य लाइफ का ठीक है यह experience actually इतना precious है मैं मानती हूं कि आपने लाइफ के बहुत ही गंदे experience देगे पट यह experience ऐसे ना कि इन्होंने आपको पूरी तरह से बदल के रख दिया है परिवान में आपके साथ कुछ ऐसे चीजे हुई हैं ऐसी हरकते हुई हैं ऐसी गटना हुई कि जि मुझे तो ऐसा लग रहा है कि अब भी आप कुछ ऐसी चीजे करते हो या जाने अन जाने में आप actually भगवान जी especially मुझे वापस में अगर मैं बोलूंगी ना मुझे यहां पर कृष्ण भगवान दिख रहे हैं ठीक है माग्जिमम लोगों इलिए कि रश्ण भगवान दिख रहे हैं और इवन जो भी डिवाइन को आप मानते हो ना उनके लिए ठीक है तो मुझे यहां पर यह दिख रहा है कि अभी जो आप कर रहे हो ना आप secretly अंधर ही अंदर अपने परमात्मा के लिए जी लिए अपने गवान जी के साथ चल रहा है और वो आपको हिम्मत दे रहे हो आपको बचा रहे हर चीज से अब आपको परिवार से जो कहते हैं आपका ध्यान जो है न वो वैसा वाला हट चुका है कि आपका मोह जो कहते हैं मोह बंदन वो हट चुका है और अब आपको एक नेक्स लेवल पे जा रहे हो और नेक्स लेल पे जाओगे तो यह अभी पास्ट के और सिफ प्रेजन के एनरजी निकाली जिसके लिए मैंने अभी सिर्फ यही कार्ड देखें ठीके मैं अब आपके देखूंगी कि आपके spiritual connection में और even जो भी आपकी wishes हैं ठीके जो भी इच्छा हैं जरूरी नहीं है यह spiritual हो ठीके बट फिर भी अच्छा एक और चीज आपकी जो यह ग्रूप है ना इस ग्रूप में आप में से बहुत सारे लोग यह भी चाहते होंगे कि जो चीज जो पहले कभी हुआ करती थी ठीके पहले कभी पास्ट में कुछ बहुत सालों पहले वह वापस हो जाए ठीके वह वापस हो जाए और वह शायद नहीं होई यह भी चीज हो सकती है तो यह जो भी काम है इनमें कहां blockages आ रहे में यहां पर यह देखती हूँ एक और चीज आप लोगों ने काफी अकेला पन काफ आप लोग एक लेवल अप के लिए जाना चाहते हो ठीके आप एक spiritual connection और strong करना चाहते हो हो सकता है आप में से कुछ लोगों का काम वाइज ना work वाइज और individuality वाइज ना आप लोग और grow होना चाहते हो यह चीज भी हो सकती है तो देखे लिए सबसे पहली बात अगर में blockages की बात करों तो देखे लिए आप यह कार्ड देख रहे हो यह कार्ड में यह कितना जादा side side में पूरी तरफ black black है और सिर्फ एक यह हो ले एक यहाँ एक रोशनी है तो देखे लिए मुझे यहाँ पर यह जो condition है यही आपकी है आपके आस पास जो भी है ना यह कहीं ना कह है आप आपको उस मार्क से पीछे खीचने देती है और आपका कर्तवी यहाँ पर यह बनता है कि आप इस रोशनी की तरफ टिके रहो देखते रहो इसे आप यहाँ इस side में चारो तरफ ना देखो यही मीन परपस है मतलब आपको यह जो चीज ना यह इग्नॉर करना होगा तब ही यहाँ पर लेटिंग गो का काड़ आया सी एवरिधिंग इस इंडीड आउट अफ कंट्रोल और गॉड विल होल्ड इट ओल आई कैन सेफली लेट गो तीखो डियर मैं मानती हूँ कि आप लोग मेरे दिमाग में ना एक चीज आर यह राक्षस हो की बीच में हो ठीक में कैसी अपनी spiritual path पर आगे जाओं तो देखिए dear सबसे पहली बात तो यह कि आप यह बात यकीन मानों कि भगवान जी जो है ना जिनको भी आप मानते हो वो सब चीजे हैंडल कर रहे हैं आपके आसपास की चीजों को भी हैंडल कर रहे हैं और आपको भी हैंडल कर रहे हैं आप सिर्फ अपना काम करो जो आपका goal है उसकी तरफ जाओ और आपको इन चीजों से attach होने की भी जरूरत नहीं है see with detachment you finally feel I hope दिख रहे हैं you finally feel whole inside with or without the fulfillment of a particular desire ठीके चाहे आपके कोई materialistic इच्छा है या नहीं है ठीके बट जिस वक्त आप detach हो गए ना आपके असपास की energy से इन सब चीजों से ठीके तो आप actually में ना आप बहुत अच्छी state में जाओगे ठीके एक चीजी है मुझे ऐसा लग रहा है कि दिखें यहां पे ना सारे cards ही ऐसे आरहे मैं आपको क्या बता हूँ meditate chant pray more जितना आप मन ही मन में जो कहते हैं चांटिंग करना meditation करना और इवन प्रेज बगवान जी का नाम समरन करना या उनको याद करना जो भी चीज आपको सही लगती है जो आप follow करते हो आप वो चीज और करो ठीके और ज्यादा करो फस्त यह चीज और अगर मैं बुलना औ कर रहे हैं पट फिर भी आप अगर आप सी वन मोर थिंग क्योंकि आप यहां पर आपके सराउंडिंग बहुत जादा negative energy या black energy आपको protection की बहुत जादा जरूरत है ठीके यह चीज आप हमेशा aware रहो conscious रहो आप अपनी life में जो लोग भी आपसे बात कर रहे हैं किस बारे में बात कर रहे हैं उनका ध्यान कहा हैं उनका intention कहा है इन चीजों पर aware रहो ठीके आप अपने आपको हमेशा protect करके रहो कोई भी फालतू जो चीजी होती ना जो आपके आसपास बोली जाती है या आपको ने कहीं भी ध्यान देनीं की ज़रुरत नहीं और एक चीज और में कह सक कि हो सके तो आप कोई crystals पहन सकते हो crystals ले सकते हो for protection like termiline garnet यह जो protection की होते है यह सब आप यह सब भी पहन सकते हो ताकि आप protected feel करो एक अगर हम protected feel भी करते है ना तो हम बहुत अची vibrations हो जाती ठीके okay second चीज यह कि dear मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग काफी busy रहते हो या तो आप गर के कामों में बहुत ज्यादा busy रहते हो अपके गर के जो काम होते ना चो चोबी काम होते है जो original physical world में काम होते उन में बहुत बीजी रहते हो first चीज यह तो आपको थोड़ा time off लेना चाहिए ठीके खुद को break देना चाहिए खुद के लिए एक holiday मैं मुझे नहीं प fruits और यह herbs और यह सब चीज़े लोगे ना because जो आपका goal है जो आपका जो आप चीज़े चाहते हो वो फिजिकली पहले आपको physical form को master करना पड़ेगा अपकी health को आपकी exercise को आपके खाने पीने को इन सब चीज़े को master करना पड़ेगा सही करना पड़ेगा अच्छे से होंगी उसके बाद ही आप spiritually और जादा कर सकते हो यह है कि आप spiritually हम कोई भी काम करते है वो हमें protect करके रखती है मतलब health भी अच्छी करती है यह चीज़ भी है but आप यह जो partner इस पर भी follow करो okay okay and then see देखो dear मुझे यहाँ पर आपका pain बहुत अच्छे से feel हो रहा है yes the pain you experience is not because of the situation but because of resisting resisting and blocking the situation जो भी चीज़े है आपकी लाइफ में अभी यह थोड़े time के लिए है मतलब मैं कह सकती हूँ कि यह आप एक तरह से एक cage में बंद हो एक पिंजरे में बंद हो और इसका भी एक time है अगर आप चाहते हो कि आप अभी से free हो जाओ मतलब आप अभी से यहाँ से निकल ज साथ connect हो रहे हो होते रहो और जो चीज आपके लाइफ में चल रहे है यह जो भी black energies है इनसे attach नहीं हो ना ओके चलो और बात करते हैं हाँ एक चीज और मुझे ना यहाँ पे आपके लिए एक चीज और पता बड़ी hibernate अगर आप शायद आपकी body बहुत ज्यादा exhaust हो गई ह टायद हो गई है इतने जादा mental tension frustration stress है तो अगर आप थोड़े time का अगर off ले सको ना किसी अच्छी जगे जाके nature greenery के पास जाके तो वो भी आप कर सकते हो के यहाँ पे यह blockages है आपके blockages है actually आपके खुदके तो कम हैं बट यह आपके जो भी bonds बने वे ना आपके life में जो भी soul की connections बने वे हैं जो भी और इवन जो भी लोग यहाँ आपके यह सब हैं अभी यह बट थोड़े time के लिए आप यह बात मानों यह थोड़े time के लिए वो चीज़े होंगी ओके ओके दिखे एक और चीज़ आप मुझे यहाँ पर यह तो पता बढ़ गया कि आपका जो goal है जो motto है वो एक अलग है spiritually connect होना divine के साथ connect होना या कुछ ऐसे काम करना ठीके भक्तिमार्ग वो सारे चीज़े हैं बट वो चीज़े तब होंगी जब आप जो आपकी life में physically, materialistic जो चीज़े ना अगर आप उनके साथ disconnect हो जाओगे ठीके क्योंकि आप किस चीज़े को value करते हो सबसे बड़ा जो point आता है वो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आता है कि आप किस चीज़े को value करते हो आप पैसे को value करते हो आप आसपास के जो चीज़े हो अगर आप spirit score ना divine को value करते हो आपको यह वाली जो चीज़े ना इस पर आपको थोड़ास अपने connections lose करने पड़ेंगे and then second चीज़ यह देखिए हम सब की life में कभी-कभी ऐसी चीज़े होती है कि हमारा जगड़ा होता है हम disconnect हो जाते है फिर वापस वो mutual patch up होता है हम वापस से उनसे जुड़ जाते है ठीक है आप जुड़ो connect हो सब चीज़े करो बट एक चीज़ याद रखो कि क्योंकि आपका जो motto है ना आपका जो goal है वो बहुत ही higher है बहुत ही अलग है इसलिए मैं आपको यहाँ कहना चाहती हूँ कि आप लोगों की बीच fuss के मत रह जाना ठीक है आखिरकार यह सब illusion है और end में हमेशा आपनी चीज़ देखे होगी आप थोड़े टाइम के लिए मन जाते हो फिर वापस से situation वो होती है कि चीज़े खराब हो जाते है चीज़े ना family में खराब हो जाते है तो आपको अपना एक stand रखना है ठीक है आप उनके साथ सही रहो अ पड़ेगा मतलब अपने आपको बहुत अठाच नहीं करना बहुत अधा सोच नहीं इनके बारे में कि अच्छा या रब तो अच्छा चल रहा है फैमिली में अच्छा चल रहा है अच्छा चलता है कभी तो ठीक है नहीं चलता है तब भी ठीक हमें सही हूं मतलब मैं से थोड़ा से दूर रहने की जरूरत है ठीक है बहुत ज़ादा लोगों की इल्यूजन्स में लोगों की ट्राप्स में लोगों की बातों में फसने की जरूरत नहीं है ठीक है यही आपकी गाइड़न्स है आपको इन सब चीजों से अपने आपको बचाना है प्योंकि जब आ आप चितना अपने आपको बचाओगे न उतना आपके लिए अच्छा है। ठीके गाइज, सो गाइज ये थी group number two की reading, I hope आपके साथ resonate हो, और अगर resonate हो तो please subscribe to my channel, thank you for listening, bye bye.